पेड़ पौधों के पत्तों के सरफेस में कुछ छेद होते हैं, इन्हें स्टोमाटा कहा जाता है। इनसे पेड़ पौधे एटमॉस्फेयर के साथ ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज करता है। इन्हें आप पेड़ पौधों का नाक कह सकते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जरूरत पड़ने पर ये सारे स्टोमाटा खुल जाता है और जब गैसेस का एक्सचेंज की जरूरत नहीं होती है तो ये बंद हो जाता है। यहां आप एक स्टोमा को खुलते और बंद होते देख रहे हैं। मैंने स्टोमा कहा क्योंकि ये सिंगुलर फॉर्म है। प्लूरल फॉर्म में हम इसे स्टोमाटा कहते हैं। एक स्टोमा और बहुत सारे स्टोमाटा। ये दो इस स्टोमा का गार्ड सेल्स हैं जो स्टोमा को खोलता और बंद करता है। इस दूसरे एनिमेशन में आपको स्टोमा के थ्रू गैसेस का एक्सचेंज दिख रहा है। गैसेस के एक्सचेंज की जरूरत दिन में ज्यादा होता है जब फोटोसिंथेसिस होता है। पेड़ एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है और एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन छोड़ता है। उस समय यह ज्यादातर खुला होता है। रात के वक्त गैस एक्सचेंज की जरूरत ना के बराबर होती है तो यह ज्यादातर बंद रहता है। पर सवाल यह है कि यह कैसे खुलता और बंद होता है। इसे एक्सप्लेन करने के लिए दो पॉपुलर theories है। एक है sugar concentration theory और दूसरा है Potassium Ion Concentration Theory. यहां आप एक स्टोमा का गार्ड सेल देख रहे हैं। आसपास के सेल्स से पानी Osmosis से गार्ड सेल्स के अंदर जा सकता है। आपने क्लास नाइन्थ में Diffusion और Osmosis का वीडियो देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो चिंता मत कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई बटन में लिंक रहेगा। अब देखते हैं कि ये sugar concentration theory क्या कहता है। जब गार्ड सेल्स के क्लोरोप्लास्ट में फोटोसिंथेसिस होता है तब वहां बनता है ग्लूकोज, जिससे सेल के अंदर पानी का कंसंट्रेशन घट जाता है और इससे आसपास के सेल से पानी गार्ड सेल के अंदर चला जाता है। इसके कारण गार्ड सेल फूल जाता है और दो गार्ड सेल्स के बीच एक गैप बन जाता है। हम कहते हैं कि स्टोमा ओपन हो गया। रात के समय फोटोसिंथेसिस नहीं होता है, जिससे गार्ड सेल वापस से सिकुड़ जाता है और स्टोमा बंद हो जाता है। ये तो था sugar concentration theory. Potassium ion concentration theory भी थियोरेटिकली कुछ इसी तरह का है। जब फोटोसिंथेसिस होता है तब गार्ड सेल में एटीपी बनता है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, जो कि एनर्जी का सोर्स होता है। इस एनर्जी का यूज करके गार्ड सेल्स के आसपास के सेल्स से Potassium Ion गार्ड सेल के अंदर चला जाता है, जिससे गार्ड सेल के अंदर का पानी का कंसंट्रेशन घट जाता है और Osmosis से आसपास के सेल्स से पानी गार्ड सेल में चला जाता है और इन गार्ड सेल्स के फूल जाने से स्टोमा का छेद खुल जाता है।
ये टॉपिक Class 10th Biology के चैप्टर Life Processes से लिया गया है। अगर आपके पास भी इस चैप्टर से रिलेटेड कोई इसी तरह का सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक सवाल पूछ सकते हैं। किन्हीं दो सवालों का जवाब वीडियो में दिया जाएगा। आपके सवाल का इंतजार रहेगा। आपके लिए बने टेलीग्राम चैनल में टेस्ट सीरीज आने वाला है। टेलीग्राम में जाकर सर्च कीजिए EduPoint 10। आप चाहे तो चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Life Processes चैप्टर के playlist का लिंक आपको स्क्रीन में मिलेगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। Good bye.